हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हम प्रॉपर्टीज के बारे में डिस्कशन कर रहे थे, उसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ते हैं viscosity. देखो पहले समझ लेते हैं viscosity क्या होती है। जब भी fluid की मोशन होती है, जब भी fluid की मूवमेंट होती है, तो उस टाइम पे एक लेयर दूसरी लेयर पे एक रेजिस्टेंस लगाती है। एक लेयर अपने साथ वाली लेयर पे रेजिस्टेंस लगाती है, उसको आगे बढ़ने से रोकती है। उसी रेजिस्टेंस को कहते हैं viscosity. इसकी डेफिनेशन है, it is the internal resistance to the movement of fluid offered by one layer of fluid over adjacent layer. साथ वाली लेयर पे जो रेजिस्टेंस लग रहा है मूवमेंट के अगेंस्ट में, उसी को कहते हैं viscosity. अब जिसको देख लेते हैं, देखो सपोज करो हमारे पास ये एक नीचे सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर यहां पर हमारे पास fluid है, ये fluid है हमारे पास। ओके, यहां पर एक फोर्स लगाया हमने इस डायरेक्शन में F। जब F force लगाया तो एक, एक क्रॉस सेक्शन ले लेते हैं, इस क्रॉस सेक्शन के पार्टिकल्स पे देखते हैं क्या इफेक्ट होगा। देखो सबसे ऊपर वाली लेयर पे हमने फोर्स लगाया तो सबसे ऊपर वाले लेयर की कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी। सपोज कर लेते हैं ये है उस लेयर की वेलोसिटी v, ठीक है। रेजिस्टेंस की वजह से इसके जो साथ वाली लेयर होगी, इससे नीचे वाली लेयर होगी, उसकी वेलोसिटी इस, इसकी वेलोसिटी से कुछ कम होगी, क्योंकि रेजिस्टेंस लग रहा है viscosity की वजह से। तो viscosity की वजह से नीचे वाली जो लेयर होगी इसकी वेलोसिटी सपोज करो ये है, इससे थोड़ी सी कम, इससे नीचे वाली लेयर की होगी और भी कम, क्योंकि इस पे भी रेजिस्टेंस लग रहा है। इससे नीचे वाली लेयर की वेलोसिटी होगी और भी कम, और इससे नीचे वाली लेयर की वेलोसिटी होगी और भी कम। जब इनके एंड पॉइंट्स को जो एरो है इसको मिलाएंगे, आपस में इनको मिला देते हैं, तो एक लाइन बनती है। सपोज करो ये इस लाइन टाइप से लाइन बन रही है, इस लाइन को बोलते हैं velocity profile, इसको बोलते हैं velocity profile. अब इस डायग्राम को यहां पे बना लेते हैं। कैसे? सिर्फ velocity profile को हम बना लेते हैं इस टाइप से। ये आपकी होगी velocity profile. अब ये जो डिस्टेंस है, इस सरफेस से जो डिस्टेंस है, ये ले लेते हैं, सपोज कर लेते हैं ये y distance है और ये वेलोसिटी है v। ये y distance है, y distance पे इस सॉलिड सरफेस से y distance पे जो वेलोसिटी है वो v है। बीच में कहीं एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं, सपोज कर लेते हैं यहाँ पर एक एलिमेंट ले लेते हैं छोटा सा, और ये एलिमेंट है यहाँ पर, इसकी थिकनेस है, एलिमेंट की थिकनेस है dy, इस एलिमेंट की थिकनेस है dy, और इस एलिमेंट को हम क्या कर लेते हैं, अलग से बना लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा डायग्राम करके बना लेते हैं इसको। कैसे?
ये नीचे वाली लेयर हो गई, ये dy डिस्टेंस हो गया ऊपर, और ये ऊपर वाली लेयर हो गई, ये dy डिस्टेंस और ये ऊपर वाली लेयर, ठीक है। सपोज कर लेते हैं जो नीचे वाली लेयर है, देखो इसकी वेलोसिटी कम है, हमें पता है कि इसकी वेलोसिटी कम है, इस, इस लेयर की वेलोसिटी और भी ज्यादा है और यहाँ पर तो काफी ज्यादा वेलोसिटी है। तो नीचे वाली लेयर की velocity, let's suppose this velocity is u, और जो ऊपर वाली लेयर की है dy डिस्टेंस ऊपर जाने के बाद वेलोसिटी में चेंज हुआ, सपोज करो u प्लस du, velocity क्या होगी, u plus du, du value increase हो गई। अब डिस्टेंस चेक कर लेते हैं, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस जो होगा, लेट्स सपोज टाइम कितना लग रहा है, dt टाइम लग रहा है, तो वेलोसिटी क्या होती है, velocity is equal to distance upon time. अगर डिस्टेंस की वैल्यू निकालेंगे, डिस्टेंस क्या होगा, वेलोसिटी इनटू टाइम। ये टाइम इस डायरेक्शन यहां पे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हम निकाल रहे हैं और dt टाइम लग रहा है, तो ये डिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी, velocity into time, u into D T. और ये वाली वैल्यू कितनी होगी, यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस की, this is u plus d u into d t. ये डिस्टेंस होगा u plus d u into d t, या इस डिस्टेंस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, this is equal to d t को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या होगा, u d t plus d u d t. यहां से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हैं, यहां से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करी हमने, तो ये डिस्टेंस जो होगा एक्चुअल में ये कितना है, यू डी टी, तो ये भी यू डी टी होगा, यू डी टी. और जो यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस बचा ये कितना होगा, दिस इज एक्सेस डिस्टेंस, इसको बोलते हैं एक्सेस डिस्टेंस। देखो टोटल यहां इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का टोटल डिस्टेंस है U D T plus D U D T, और ये यू डी टी ये है, तो टोटल डिस्टेंस में से अगर ये माइनस कर देंगे तो ये आएगा आपके पास टोटल है U D T plus D U D T, और इसमें से यू डी टी माइनस कर देंगे तो एक्सेस डिस्टेंस कितना बचेगा, excess distance is equal to that is D U D T. तो यहीं पे लिख लेते हैं इसको डी यू डी टी, ये डिस्टेंस होगा डी यू डी टी, ये एक्सेस डिस्टेंस आया आपके पास डी यू डी टी। और इस एंगल को ले लेते हैं डी थीटा, इस एंगल को ले लेते हैं डी थीटा। अब देखते हैं इसमें इस ट्रायंगल में टेन डी थीटा, इस ट्रायंगल में टेन डी थीटा की वैल्यू क्या होगी, टेन डी थीटा आपको पता है टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, Perpendicular by base. Perpendicular क्या है? इस डी थीटा के सामने वाली डायमेंशन, और सामने वाली डायमेंशन कितनी है? D U into D T. सामने वाली डायमेंशन है this is d u d t divide by base. Base क्या है? थीटा के साइड, डी थीटा के बगल में होगा, और जो डी थीटा और 90 डिग्री के एंगल के बीच में जो होगा वो होगा बेस। तो बेस कितना है? ये डिस्टेंस यहां से लेके यहां तक यही होगा, दिस इज डी वाई। तो टेन डी थीटा ये आ गया। इसके बाद थीटा की वैल्यू बहुत स्मॉल होती है, थीटा की वैल्यू बहुत स्मॉल होती है, लेकिन हम क्या यहाँ पे थोड़ा सा समझने के लिए इसको थोड़ा सा बड़ा बनाया हुआ है, बट थीटा की वैल्यू बहुत कम होती है। तो d theta is very small. अगर डी थीटा बहुत स्मॉल है तो उस टाइम पे हम क्या लिख सकते हैं? Tan d theta is nearly equal to d theta. Tan d theta को nearly equal to d theta लिख सकते हैं। तो यहां पर पुट कर देते हैं, टेन डी थीटा की जगह पे d theta is equal to d u d t, d u d t divide by d y. और इस डी टी को हम दूसरी तरफ ले जाएंगे, दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो यहां मल्टीप्लाई में है तो नीचे जाके क्या हो जाएगा, ये सॉरी डी थीटा इस दूसरी तरफ जाके डिवीजन में आ जाएगा। तो d theta by d t is equal to d u by d y. ये एक इक्वेशन आई, इस एनालिसिस में हमें एक इक्वेशन मिली, इस इक्वेशन को हम यूज करेंगे, इस इक्वेशन को अलग से लिख लेंगे। यहां पर लिख लेते हैं d u sorry d theta by d y, d theta by d t is equal to d u by d y. इस इक्वेशन का नाम दे देते हैं इस इक्वेशन नंबर वन। इसको यूज करेंगे अभी आगे फर्दर एनालिसिस में। तो आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं एक ही fluid को दो अलग-अलग कंडीशन में ले लेते हैं। सेम fluid है, दोनों जगह सेम fluid है, बट एक जगह हमने F1 फोर्स लगाया और एक जगह F2 फोर्स लगाया, और मान लेते हैं F1 is greater than F2। यहां पर शियर फोर्स की वैल्यू इसमें ज्यादा है और इसमें कम है, तो यहां पर लिख सकते हैं शियर फोर्स इज मोर, यहां पर शियर फोर्स ज्यादा है और यहां पर शियर फोर्स इज लेस, यहां पर शियर फोर्स की वैल्यू कम है। सेम fluid है बट यहां पर शियर फोर्स ज्यादा लगाया हुआ है और यहां पर शियर फोर्स की वैल्यू कम है। तो शियर फोर्स अगर ज्यादा है तो इसका मतलब शियर स्ट्रेस भी ज्यादा होगी, क्योंकि शियर स्ट्रेस जो होगा tau is equal to shear force per unit area. और सेम fluid है, same condition, sorry same fluid है, सेम क्रॉस सेक्शनल एरिया है दोनों का, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है तो शियर स्ट्रेस की वैल्यू शियर स्ट्रेस की वैल्यू देखते हैं। अब यहां पर अगर शियर फोर्स ज्यादा है, देखो एरिया तो कांस्टेंट है, लेकिन शियर फोर्स अगर ज्यादा है तो टाउ की वैल्यू भी ज्यादा होगी। This implies tau is more, यानी कि शियर स्ट्रेस की वैल्यू ज्यादा है और यहां पर शियर फोर्स की कम वैल्यू है, तो इसका मतलब टाउ भी कम होगा, टाउ की वैल्यू भी कम होगी। बट होगा क्या, अगर फोर्स ज्यादा लगाएंगे तो क्या ये डी थीटा की वैल्यू ज्यादा नहीं आएगी? इस कंडीशन में डी थीटा ज्यादा आएगा और इस कंडीशन में डी थीटा की वैल्यू कम आएगी। बट सिर्फ डी थीटा नहीं, टाइम के रिस्पेक्ट में इन दोनों में अगर सेम टाइम में देखेंगे, सेम टाइम में डी थीटा की वैल्यू यहां पर ज्यादा होगी और यहां पर कम होगी। तो सेम टाइम में डी थीटा की वैल्यू यहां पर ज्यादा आ रही है, यहां पे कम, तो यहां पर कह सकते हैं d theta by d t with respect to time, d theta की value with respect to time यहां पर ज्यादा है और यहां पर d theta by d t की वैल्यू लेस है। यहां पर d theta by d t ज्यादा है, यहां पर d theta by d t कम है। तो देखो यहां पर टाउ की वैल्यू जब ज्यादा थी तो d theta by d t ज्यादा आ रहा है, और जब टाउ की वैल्यू कम है तो उस टाइम पे d theta by d t भी कम आ रहा है। इसका मतलब यहां से कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि this implies tau is directly proportional to d theta by d t. Tau is directly proportional to d theta by d t. और इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाने के लिए, इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाने के लिए एक कांस्टेंट लगाना पड़ेगा और उस कांस्टेंट की, इस, उस कांस्टेंट का नाम दिया गया mu, mu into d theta by d t. Tau is equal to mu into d theta by d t. Suppose कर लेते हैं म्यू आपको नहीं पता है, तो देखेंगे म्यू क्या है, वो डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले देखो d, d theta by d t की वैल्यू किसके इक्वल है, d u by d y के इक्वल। फ्रॉम इक्वेशन वन, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले इक्वेशन वन पढ़ी थी उसका यूज कर लेते हैं। From equation one tau is equal to mu into d theta, sorry d theta by d t की जगह क्या लिख सकते हैं, d u by d y. तो आपके पास टाउ के लिए दो इक्वेशन आई, एक तो mu into d theta by d t और दूसरी इक्वेशन है mu into d u by d y. अब ये म्यू क्या है ये डिस्कशन करते हैं। ओके, अब ले लेते हैं दो डिफरेंट फ्लूइड्स, अब ले लेते हैं दो डिफरेंट फ्लूइड्स, फ्लूइड डिफरेंट है और लेट्स सपोज आपने फोर्स जो है सेम लगाया दोनों के ऊपर, दो डिफरेंट फ्लूइड है और फोर्स की वैल्यू क्या है, सेम है। अब मान लेते हैं कि d theta by d t की वैल्यू डिफरेंट आ रही है, मींस एक में डी थीटा की वैल्यू ज्यादा आ रही है, लेट्स सपोज यहां पर डी थीटा ज्यादा है और यहां पर कम है डी थीटा।
और with respect to time, same time में यहां पर डी थीटा ज्यादा है और यहां पर डी थीटा कम है। तो यहां पर जो आ रहा है d theta by d t, इसके केस में d theta by d t is more और यहां पर d theta by d t is less. Suppose कर लेते हैं d theta by d t यहां पर ज्यादा आया और यहां पर कम आया है। इसको उससे इक्वेट करेंगे तो इक्वेट करने के लिए क्या करेंगे, यहां से म्यू की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखो इस केस में म्यू की वैल्यू निकाल लेते हैं। म्यू क्या हो जाएगा, म्यू इज इक्वल टू ये d theta by d t tau के उधर जाके डिवीजन में आ जाएगा, d theta by d t tau divide by d theta by d t. और जब फोर्स सेम है, सेम फोर्स है तो टाउ की वैल्यू भी सेम होगी। इस कंडीशन में सेम फोर्स क्या लिया हमने, सेम लिया है, एफ इज सेम, इसका मतलब टाउ भी सेम होगा। टाउ सेम है तो हम लिख लेते हैं फोर टाउ इज कांस्टेंट, यानी कि सेम का मतलब टाउ को अगर कांस्टेंट लेते हैं तो mu is inversely proportional to d theta by d t. Mu किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, म्यू किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, d theta by d t के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। तो देखो जब d theta by d t ज्यादा होगा और म्यू क्या है इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि म्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है one by d theta by d t. D theta by d t क्या है, डिनोमिनेटर में है। और जब ये d theta by d t ज्यादा होगा तो मतलब म्यू की वैल्यू कम होगी, म्यू ऑपोजिट हो जाएगा क्योंकि d theta by d t inversely है म्यू के। तो इसका मतलब this implies mu is less, यहां पर क्या है, म्यू की वैल्यू कम है। और इस जगह पे अगर d theta by d t कम होगा तो इस कंडीशन में d theta by d t कम होगा तो, तो म्यू की वैल्यू ज्यादा होगी, म्यू इज मोर, म्यू की वैल्यू ज्यादा है। देखो d theta by d t अगर ज्यादा होगा तो क्या फ्लो इजी नहीं होगा? D theta by d t ज्यादा है इसका मतलब फ्लो इजी है, और d theta by d t कम है इसका मतलब फ्लो डिफिकल्ट है। तो हम यहां पर लिख सकते हैं इस कंडीशन में फ्लो इज इजी. इजी होने का मतलब इजी कब होगा, जब रेजिस्टेंस कम होगा। फ्लो इजी कब होगा, जब रेजिस्टेंस कम होगा, यानी कि resistance to the flow is less. Resistance की वैल्यू कम होगी तभी फ्लो इजी होगा। और इस कंडीशन में क्या होगा, फ्लो, क्योंकि d theta by d t की वैल्यू कम है तो फ्लो इज डिफिकल्ट. फ्लो क्या है, डिफिकल्ट है, और फ्लो डिफिकल्ट है इसका मतलब रेजिस्टेंस Resistance to the flow, resistance to the flow is more, resistance to the flow is more. देखो अब म्यू जब कम आ रहा है तो रेजिस्टेंस भी कम आ रहा है, म्यू जब कम है तो रेजिस्टेंस भी कम है, और म्यू की वैल्यू जब ज्यादा है तो रेजिस्टेंस भी ज्यादा है, रेजिस्टेंस भी ज्यादा है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि म्यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Resistance to the flow. Mu किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Resistance to the flow. और रेजिस्टेंस टू द फ्लो को ही हमने क्या पढ़ा था स्टार्टिंग में डेफिनेशन में? Viscosity. Resistance to the flow को ही क्या कहा था? Viscosity. हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, mu represents resistance to the flow, mu represents resistance to the flow, hence it is known as, it is known as, इसको कहेंगे, इसका एक नाम होता है कोफिशिएंट ऑफ viscosity. एक नाम म्यू का एक नाम होता है, या तो इसको कोफिशिएंट ऑफ viscosity बोलेंगे और अब्सोल्यूट viscosity बोलेंगे, या एक और नाम है और डायनेमिक viscosity भी बोल देते हैं इसको। तो म्यू को क्या क्या कह सकते हैं? म्यू को कोफिशिएंट ऑफ viscosity भी कहेंगे, क्योंकि आपने जब प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाने के लिए यहां पर म्यू लगाया था तो म्यू कोफिशिएंट ऑफ viscosity या अब्सोल्यूट viscosity भी है इसका नाम, या फिर डायनेमिक viscosity भी है। तो ये तीनों एक ही चीज है। ओके, आगे डिस्कशन में हम देखते हैं जो इक्वेशन हमने स्टार्टिंग में फर्स्ट इक्वेशन जो ड्राइव की थी उसको एक बार देख लेते हैं। D theta by D T is equal to D U by D Y. अब d theta by D T का नाम होता है, इसको बोलते हैं rate of angular deformation. इसका एक नाम है rate of angular deformation, और इसका एक और नाम होता है rate of shear strain, rate of shear strain. और जो ये d u by d y है, d u by d y represent कर रहा है आपका velocity gradient को। This is known as velocity gradient. और यहां से हमें पता चला था कि tau is equal to mu into d theta by d t होती है एक इक्वेशन तो, और दूसरी इक्वेशन होती है tau equal to mu into d u by d y. और इसी दोनों इक्वेशन को ही बोलते हैं, इन्हीं दोनों को इक्वेशन को ही बोलते हैं newtons law of viscosity.
Newton's law of viscosity इसको डिफाइन यहीं से कर सकते हैं डायरेक्टली। देखो shear, इसकी डेफिनेशन क्या है न्यूटन्स लॉ की? Shear stress is directly proportional to d theta by dt को क्या बोलेंगे? Shear stress is directly proportional to rate of angular deformation और rate of shear strain. और du by dy को क्या बोलेंगे? और tau is directly proportional to velocity gradient. इसी को कहते हैं, इसी लोग इसी को कहते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity. फिर से बता देता हूं, डेफिनेशन है, आप लिखना चाहे तो लिख सकते हैं। Newton's law of viscosity states that shear stress is directly proportional to rate of angular deformation और rate of shear strain और velocity gradient in a fluid. That is Newton's law of viscosity. अब देखते हैं कि linear velocity profile के लिए इसकी इक्वेशन क्या होगी। देखो linear velocity profile को बना लेते हैं, पहले डायग्राम थोड़ा बड़ा बना लेते हैं ताकि अच्छे से समझ में आए। ये सपोज कर लेते हैं ये v। Linear velocity profile का मतलब क्या हुआ? ये वेलोसिटी प्रोफाइल आपको पता है, ये बताया था मैंने आपको, ये velocity profile है। अगर ये स्ट्रेट लाइन है, अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो हम इसको कहेंगे linear velocity profile. हो सकता है पैराबोलिक कर्व भी हो, कभी-कभी हो सकता है वेलोसिटी की कर्व पैराबोलिक भी हो, तो इसको पैराबोलिक कर्व बोलेंगे। क्यूबिक भी हो सकती है और किसी भी टाइप से वेरी कर सकती है। ये वेलोसिटी की कर्व जो है कैसे भी हो सकती है, लेकिन हम मान रहे हैं कि अभी क्या है, स्ट्रेट है, स्ट्रेट लाइन कर्व है, तो इसलिए इसको बोलेंगे linear velocity profile. ओके, तो फिर से वैसे ही डायग्राम बनाएंगे। यहाँ पर हमने वैसे ही ले लिया एक एलिमेंट जिसकी थिकनेस कितनी है, dy, ये dy है, और यहाँ पर बना लिया इसी के अंदर ही ये। सपोज कर लेते हैं ये कैपिटल ए पॉइंट है, ये कैपिटल बी पॉइंट है और ये कैपिटल सी पॉइंट है, और ये वाला पॉइंट है स्मॉल ए, ये स्मॉल बी और this point is small C. Okay, ये एंगल डी थीटा है, ये एंगल भी क्या होगा, ये एंगल भी डी थीटा होगा। ओके, ये एंगल दूसरा एंगल 90 डिग्री का है यहां पर भी और यहां पर भी, तो इसका मतलब ये बड़ी ट्रायंगल, जो बड़ी ट्रायंगल है ए बी सी और जो छोटी ट्रायंगल है ए बी सी, दोनों क्या है, सिमिलर है। तो हम लिख सकते हैं कि triangle A B C is similar to triangle small A small B small C. जो छोटी ट्रायंगल है और बड़ी ट्रायंगल है सिमिलर है। अगर सिमिलर है तो साइड्स का रेशियो इक्वल होगा। तो साइड्स देख लेते हैं, ये dy और ये टोटल जो डिस्टेंस हमने लिया था यहां से लेके यहां तक आपको याद होगा, ये y, और यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस सपोज dt टाइम में है तो v इंटू डी टी ये टाइम हो जाएगा। और ये वाला डिस्टेंस निकाला भी था हमने, ये कौन सा आ रहा था, excess distance, this is du into dt, this is known as excess distance. Okay, तो देखो बड़ी ट्रायंगल में और छोटी ट्रायंगल में साइड्स का रेशियो इक्वल होगा, तो ये वाली साइड ले लेते हैं v dt divide by y is equal to, ये वाली साइड आएगी इसमें du dt divide by ये dy। ये हुआ यहां से v dt, यहां से v dt divide by y is equal to du dt divide by dy। यहां पे dt से dt कैंसिल हो जाएगा, तो v by y is equal to du by dy। ये इक्वेशन आई हमारे पास। और जो हमारे पास पहले शियर स्ट्रेस की इक्वेशन क्या थी, mu into du by dy। और linear velocity profile के लिए क्या कर सकते हैं, du by dy की जगह डायरेक्टली v by y put कर सकते हैं। तो tau is equal to mu into v by y। This is for linear velocity profile only, सिर्फ और सिर्फ linear velocity profile के केस में इसको यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप इसी इक्वेशन को यूज करोगे। ओके, तो यहां से एक वैल्यू और निकाल लेते हैं। देखो फोर्स, सॉरी शियर स्ट्रेस जो होती है वो क्या होती है, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो शियर स्ट्रेस की जगह हम पुट कर देते हैं force per unit area is equal to mu V by Y. और एरिया को अगर उधर ले जाएंगे तो F की वैल्यू आएगी mu A V by Y. ये एरिया जो है दूसरी तरफ जाके, एरिया इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा। तो F is equal to mu A V by Y. ये इक्वेशन जो आई है हमारी यहाँ पर, ये थोड़ी सिंपल इक्वेशन है क्योंकि यहाँ पर डिफरेंशिएट फॉर्म में कोई भी वेरिएबल नहीं है। यहाँ से हम म्यू की यूनिट निकाल सकते हैं। तो नेक्स्ट इसके बाद बात देखेंगे कि यूनिट कैसे निकलेगी इसकी। यहाँ पर इस इक्वेशन को लिख लेते हैं, F is equal to mu A V by Y। इस इक्वेशन को यूज करेंगे। अब इसकी यूनिट्स देख लेते हैं, viscosity की यूनिट देख लेते हैं। यहां से जो फॉर्मूला हमारा अभी आया था लास्ट में, F is equal to mu A V by Y, यहां से म्यू निकाल लेते हैं। तो म्यू क्या हो जाएगा, म्यू इज इक्वल टू, देखो y इधर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, F इंटू वाई हो जाएगा, और जो एरिया एंड वेलोसिटी ये डिवीजन में आ जाएंगे नीचे ए वी, और सबकी यूनिट्स लिख लेते हैं। फोर्स को किस में लिख सकते हैं, न्यूटन में।
और वाई को डिस्टेंस है तो मीटर में, इसके बाद एरिया को मीटर स्क्वायर में और वेलोसिटी मीटर पर सेकंड। यहां से ये एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास सेकंड ऊपर चला जाएगा, तो unit I newton second per metre square. Okay, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को पास्कल भी लिख सकते हैं, तो यहां से पास्कल और सेकंड ये भी एक यूनिट आई। तो हमारे पास पहली यूनिट आई, एक यूनिट आई newton second per metre square. दूसरी यूनिट आई हमारे पास viscosity की, दैट इज पास्कल सेकंड। दो यूनिट आ गई हमारे पास दिस viscosity के लिए, दो यूनिट हमारे पास आ चुकी है, newton second per metre square and pascal second. अगर इसको, इसकी हमें डायमेंशन लिखनी है, डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको बेसिक यूनिट्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। न्यूटन, न्यूटन क्या होता है, फोर्स होता है, और आपको पता है फोर्स क्या होता है न्यूटन में, और इसको मास इनटू एक्सेलरेशन भी लिख सकते हैं, और मास को लिखते हैं केजी में और एक्सेलरेशन को लिखते हैं metre square, sorry metre per second square, metre per second square. तो ये न्यूटन की जगह, इस न्यूटन की जगह ये लिख सकते हैं केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इस इक्वेशन में जो ये इक्वेशन आई है आपके पास, इसमें यहाँ, यहाँ पर पुट कर देंगे। देखो म्यू की जो यूनिट थी वो थी आपकी newton second per metre square, और न्यूटन की जगह पुट कर देंगे KG metre per second square into ये सेकंड यहां से और ये दूसरा नीचे बचा मीटर स्क्वायर। देखो एक सेकंड से यहां पर एक सेकंड कैंसिल हो जाएगा और एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो बेसिक यूनिट आपके पास बची म्यू की, दैट इज केजी। ऊपर क्या बचा यहां पर, कुछ भी नहीं बचा, नीचे बचा केजी पर एक मीटर बचा और एक सेकंड बचा, पर मीटर पर सेकंड। तो यूनिट आई म्यू की तीसरी यूनिट जो आई हो वो आई केजी पर मीटर पर सेकंड, ये तीसरी यूनिट। यानी कि इन तीनों में से कोई भी यूनिट आपको गिवन हो, एक ही बात है, सेम यूनिट है, तो ये म्यू की यूनिट हुई। अब इससे यहां से हम डायमेंशन लिख सकते हैं, यहां से बहुत इजीली डायमेंशन लिख सकते हैं। केजी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मास को, केजी की पावर वन। मीटर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लेंथ को, लेंथ की पावर वन है लेकिन डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर में है तो एल की पावर माइनस वन लिख सकते हैं यहाँ पे। ऐसे ही सेकंड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टी को, टी की पावर, टी की पावर भी वन है बट डिनोमिनेटर में है, तो यहाँ पर माइनस वन लिख सकते हैं। तो इसकी डायमेंशन जो आई उसको M L minus one T minus one, इस टाइप से हम इसका डायमेंशन लिख सकते हैं। एक और यूनिट होती है सीजीएस सिस्टम में, इन CGS system, CGS system का मतलब क्या है? लेंथ को लिखते हैं सेंटीमीटर में, मास को लिखते हैं ग्राम में और टाइम को सेकंड में। Centimetre, gram, second, CGS system का मतलब। और एमकेएस सिस्टम क्या होता है? जो हमने ये अभी पढ़ा है, ये एमकेएस सिस्टम है। एमकेएस सिस्टम मतलब लेंथ को मीटर में, मास को किलोग्राम में और टाइम को सेकंड में। सीजीएस सिस्टम में इसकी यूनिट जो होती है वो होती है पॉइज। सीजीएस सिस्टम में जो यूनिट होती है वो होती है पॉइज, यानी कि हम लिख सकते हैं one poise is equal to one gram per centimetre per second, ये यूनिट होती है। One poise is equal to one gram per centimetre per second, ये हुई वन पॉइज की। बट कभी-कभी इंटरनल कन्वर्जन करना होता है, आपको सीजीएस सिस्टम में गिवन होता है और आप उसको एमकेएस में करके आपको क्वेश्चन सोल्व करना होता है। तो कैसे चेक कर लेते हैं कि क्या होगा, दोनों में कन्वर्जन कैसे होगा। देखो केजी मीटर पर सेकंड, ये है एमकेएस सिस्टम में, केजी मीटर पर सेकंड इसकी यूनिट है एमकेएस में। इसको सीजीएस में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? देखो केजी को कित-, क्या लिख सकते हैं, वन थाउजेंड ग्राम। केजी को लिख सकते हैं वन थाउजेंड ग्राम और मीटर को लिख सकते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर और सेकंड तो सेकंड ही रहेगा। तो यहां पर क्या बचा आपके पास, दस टेन, क्योंकि ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, आपके पास टेन ग्राम पर सेंटीमीटर पर सेकंड। और ये ग्राम पर सेंटीमीटर पर सेकंड किसके इक्वल है, पॉइज के इक्वल। तो इसको लिख सकते हैं हम टेन पॉइज, इसको लिख सकते हैं टेन पॉइज। बट कन्वर्जन जो आता है हमें पॉइज में गिवन होता है और हमें इसमें कन्वर्ट करना होता है। तो देखो ये जो वन केजी पर मीटर पर सेकंड आया किसके इक्वल, टेन पॉइज के इक्वल। तो इसको अगर इधर लेके जाएंगे, अगर हम इसको टेन को दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो वन बाय टेन हो जाएगा। तो यानी कि one by ten KG metre per second is equal to one poise. तो वन पॉइज को लिख सकते हैं यहां पर, one poise is equal to zero point one KG per metre per second. तो वन जब भी पॉइज में गिवन हो, बस आप उसको क्या करो, जीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई कर दो और केजी मीटर पर सेकंड में लिख दो। यानी पॉइज में जब भी आएगी तो उसको आपको केजी मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा। एक ही यूनिट में रखो, या तो आप एमकेएस में रखो क्वेश्चंस में, या तो आप एमकेएस में रखो सबको, या आप सीजीएस में रखो। ठीक है, तो ये हुआ viscosity के बारे में। इसके बारे में थोड़ा बहुत और डिस्कशन है वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.